हेलो, aaiye gyan badaye देख रहे हैं आप। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं coaching registration के बारे में। कई बार हमको coaching registration के बारे में कोई जानकारी नहीं होती है और उसके चक्कर में कई बार क्या प्रॉब्लम होना स्टार्ट हो जाती है। तो आज के इस वीडियो में कुछ क्वेश्चंस लेंगे और उन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो जैसे पहला क्वेश्चन है कि coaching registration कितने बच्चों पर होता है। फिर सेकंड क्वेश्चन है कि भाई रजिस्ट्रेशन का क्या चार्ज लगता है। तीसरा क्वेश्चन रजिस्ट्रेशन कहाँ कराया जाता है। फोर्थ क्वेश्चन है रजिस्ट्रेशन के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। फिफ्थ क्वेश्चन है रजिस्ट्रेशन की कितनी वैलिडिटी होती है। तो चलिए वन बाय वन इन्हीं पॉइंट पर डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि रजिस्ट्रेशन कितने बच्चों पर होता है। तो देखो, दो या दो से अधिक बच्चों पर अगर आप रजिस्ट्रेशन लेना चाहते हैं कोचिंग का तो आप ले सकते हैं, इसके लिए कोई बाउंडेशन नहीं है। लेकिन नॉर्मली लोग क्या करते हैं, शुरुआत में कोचिंग विदाउट रजिस्ट्रेशन चलाते हैं। विदाउट रजिस्ट्रेशन चलाने पे वैसे कोई बहुत ज्यादा समस्या आती नहीं है, लेकिन अगर आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेफ रहना है तो आप क्या कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन पहले करवा लीजिए, उसके बाद आप क्या कोचिंग चलाना स्टार्ट करिए। और देखो, शुरुआत में जो स्टेज होती है कोचिंग की वो थोड़ा डिफिकल्ट होती है, क्योंकि कोचिंग के सक्सेस होने के चांसेस क्या है, कम होते हैं। बिकॉज जितनी बड़ी-बड़ी कोचिंग जो बन चुकी हैं उन्होंने एक छोटे लेवल से स्टार्ट किया, लेकिन वो बड़ी तभी बनी है जब उन्होंने काफी ज्यादा क्या संघर्ष किया है। तो कोचिंग स्टार्ट करते समय ध्यान रखिएगा, रजिस्ट्रेशन लेना है और कब लेना है ये आपको अपने अकॉर्डिंग क्या है चूज करना है। फिर सेकंड क्वेश्चन है कि रजिस्ट्रेशन का क्या चार्ज होता है। तो देखो, रजिस्ट्रेशन आप क्या है पांच हजार रुपए से लेके दस हजार रुपए के बीच में क्या है करवा सकते हैं। ये क्या है हर स्टेट टू स्टेट क्या है वेरी करता है। तो एक नॉर्मल आप रेंज लेके चल सकते हैं पांच हजार से लेके दस हजार रुपए की रेंज, इसके बीच में आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो क्या है हो जाएगा। अब तीसरा क्वेश्चन है कि रजिस्ट्रेशन कहाँ कराया जाता है। तो देखो, रजिस्ट्रेशन क्या है उच्च शिक्षा विभाग द्वारा होता है। तो अगर आप उच्च शिक्षा विभाग में जाते हैं तो वहां पर आप क्या है कोचिंग का रजिस्ट्रेशन क्या है करवा सकते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रजिस्ट्रेशन के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए। तो देखो, रजिस्ट्रेशन के लिए जो बेसिक डॉक्यूमेंट है वो है आपका आईडी कार्ड, और जिस जगह आपने क्या है जो भी जगह ले रखी है उसका रेंट एग्रीमेंट है तो रेंट एग्रीमेंट, अगर आपका ही प्लेस है तो उसके जो भी डॉक्यूमेंट वगैरह वो आपको क्या है देने पड़ते हैं। और इसके अलावा जो बेसिक रिक्वायरमेंट के डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो भी आपको क्या है देने पड़ेंगे। अब लास्ट क्वेश्चन आता है कि रजिस्ट्रेशन कितने सालों के लिए वैलिड होता है। तो देखो, रजिस्ट्रेशन आपका क्या है कोचिंग का तीन सालों के लिए वैलिड होता है। जब तीन साल पूरे हो जाते हैं तो उसको आपको क्या रिन्यू करवाना पड़ता है। तो रिन्यूअल के लिए एक बार आपको फिर से एप्लीकेशन देना पड़ता है, फिर आपका क्या है रजिस्ट्रेशन क्या है फिर से रिन्यूअल हो जाता है।
तो ये coaching registration की पूरी जानकारी है और अगर आपको इसके रिगार्डिंग और कुछ पूछना है तो आप नीचे comment से comment करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको आज का वीडियो हमारा अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें जिससे कि और लोगों को भी पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके। तो चलिए आज का वीडियो यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो। Thank you so much for watching this video.